Hello student, welcome to back in your math class and now today we will learn word problem. Okay, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? वर्ड प्रॉब्लम। हमारा टॉपिक कौन सा चालू है? सब्ट्रैक्शन बाय बोरोविंग। ओके, हम यहाँ तक आए हैं subtraction by untying ten, subtraction by hundred, untying hundred और हमारा नेक्स्ट पार्ट क्या है? वर्ड प्रॉब्लम है। ओके, तो अब देखिए क्या कहा है, वर्ड प्रॉब्लम देखना है। There are one hundred and seventy five trees in Maharaj Park and two two hundred and sixty eight in Sayaji Park. How many more trees are there in Sayaji Park than there are in Maharaj Park? क्या कहा है? महाराज पार्क में ट्री कितने है? 175 है और साईजी पार्क में क्या है? 268 है। ओके, तो हमें क्वेश्चन क्या पूछा है कि साईजी पार्क में महाराज पार्क से कितने ज्यादा ट्रीज है। ओके, तो हमें क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। ओके, 268, ओके, और 175 ट्रीज कहाँ पे है? महाराज पार्क में, और 268 कहाँ पे है? साईजी पार्क में। अब हमें क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। ओके, 8 माइनस फाइव थ्री, सिक्स में से सेवन नहीं जाते इसलिए हमने यहाँ से एक बोरो किया, यहाँ पे हो गए 16। अब 16 माइनस सेवन किया, किया तो कितना होगा? सेवन रहे, नाइन रह जाएँगे और वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो कितने रह जाएँगे? Nine hundred and three more trees. क्या आएगा? Sayaji Park has nine hundred and three more trees. Okay, हमने क्या किया? इसे सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट किया साईजी पार्क और महाराज पार्क। क्यों? क्योंकि हमें क्या बताने थे कि साईजी पार्क में कितने ज्यादा ट्रीज है देन महाराज पार्क, ऐसे बताने थे। लेकिन हमारा क्या आया answer? Sayaji Park has 93 more trees. Okay, now next, there were some books in a book shop. The shopkeeper brought 125 more. Now where are 236 book in a in the shop? Shop how many were there in the beginning? तो उसके पास बिगनिंग में कितने, आ, कितने क्या रहेंगे? बुक्स रहेंगे। ओके, तो क्या है? 235 में से हमें क्या करना है? 125 निकालने हैं। ओके, क्या करना है? 234 में से हमें 125 निकालने हैं, क्योंकि बुक्स, ये बुक्स निकालने हैं क्योंकि हमें तभी हमारा बिगिनिंग के बुक्स हमें पता चल जाएँगे कि कितने रहे, कितने थे बिगिनिंग्स में। ओके, 235 माइनस 124, 235 Two hundred and thirty four minus one hundred and twenty five कितना हो जाता है? देखिए, फोर में से फाइव नहीं जाते तो हमें इसका क्या करना है? बोरो करना है। यहाँ पे रह जाएँगे फोर और यहाँ से एक दिया हमने तो यहाँ पे रह जाएँगे फोर्टीन हो जाएँगे और यहाँ से हमने बोरो किया तो हमारा एक नंबर क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। ओके? ओके? यहाँ से एक नंबर कम हो जाएगा। अब देखो, फोर्टीन माइनस फाइव, फोर्टीन में से फाइव गए तो कितने रह जाते हैं? नाइन। और टू माइनस टू ज़ीरो और टू माइनस वन वन। तो क्या आएगा? हमारा आंसर क्या आया है? One hundred and nine. Okay? तो हमारा लास्ट में क्या आएगा? One hundred and nine books were there in the beginning. क्या आएगा? One hundred and nine books were there in the beginning. Okay, now next, there are three hundred and fifteen girls and two hundred and two hundred and fifteen boys in the school. How many more girls are there than boys? क्या आएगा कि एक स्कूल है, वहाँ पे थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी क्या है? गर्ल्स है, और टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन क्या है? बॉयज है। तो हमें क्या पूछा है? पूछा है कि गर्ल्स कितने ज्यादा है बॉयज से। तो अब हमें क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। क्यों करना है? क्योंकि हमें मोर कितनी ज्यादा गर्ल्स है ये पूछा है। ओके, अब थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी क्या है? गर्ल्स है। ओके, और बॉयज कितनी है? टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन बॉयज है। अब हमें करना है सब्ट्रैक्ट। जीरो में से फाइव नहीं जाते इसलिए जीरो, और एक क्या किया हमने? एक बोरो किया, तो कितना हुआ? टेन हुआ। अब ये इसको बोरो किया तो एक नंबर ऑटोमेटिकली कम होगा, तो यहाँ पे रह जाएँगे फोर। ओके, अब टेन माइनस फाइव कितना आ जाएगा? फाइव आ जाएगा, और फोर माइनस वन आ जाएँगे थ्री, और थ्री माइनस टू आ जाएँगे वन। तो हमारा आंसर क्या आया है? One hundred and thirty five. Okay, तो फिर लास्ट में हमारा आंसर क्या आएगा? One hundred and thirty five girls are there than boys. क्या आएगा? One hundred and thirty five girls are there in are there than boys. Okay, now next, Mary had five hundred rupees. She bought books worth rupees two hundred and seventy five rupee rupees. How much money will be left with her? क्या कहा है? मैरी के पास फाइव हंड्रेड रुपीज है और उसने बुक में स्पेंड कितने पैसे किए हैं? Two hundred and seventy five rupees spend किए। तो अब उसके पास कितने रुपीज है? ओके, तो हमें करना है फाइव हंड्रेड में से कितने निकालने हैं? 275। क्यों? क्योंकि उसने 75, 275 का बुक खरीदा और हमें क्या पूछा है कि अब उसके पास कितने रह गए। ओके, जीरो में से फाइव नहीं जाते, जीरो में से सेवन नहीं जाते, फाइव तो क्या करना है, हंड्रेड प्लेस से लेना है। यहाँ से एक लिया तो यहाँ पे हो जाएंगे टेन। देखिए क्या किया है, फाइव हंड्रेड का बुक लिया है उसने, आ, उसके पास है, और two thousand two hundred and seventy five के क्या किए उसने बुक लिया। ओके, तो हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। अब देखो जीरो में से फाइव नहीं जाते, जीरो में से सेवन नहीं जाते, इसलिए हंड्रेड प्लेस से यहाँ से लिया तो यहाँ पे हो गए टेन और यहाँ से दिया तो यहाँ पे हो गए फोर। अब फिर से जीरो में से फाइव नहीं जाते, हमें इसको भी देना है तो यहाँ पे हो जाएंगे टेन और यहाँ पे हो जाएंगे नाइन। ओके, अब क्या आएगा, ten minus five five, nine minus seven, nine में से सेवन गए तो टू रह जाएंगे और फोर माइनस टू टू। ओके, ऐसे करना है। तो हमारा लास्ट में आंसर क्या आएगा, टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव। तो क्या आएगा लास्ट में, two hundred and twenty five rupees will be left with her. Okay, now next क्या करना है, using the information make word of your own and solve them. क्या करना है, हमें क्वेश्चन, हमें सिर्फ गिवन इंफॉर्मेशन दी रही होगी, हमें क्वेश्चन बनाना है और वो सॉल्व करना है। ओके, देखिए इंफॉर्मेशन क्या है, beads with Aman three hundred and twenty five और बीट्स विथ सुलभा वन हंड्रेड एंड फिफ्टी। अमन के पास कितने बीट्स है, थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव और सुभा, सुलभा के पास कितने हैं, वन हंड्रेड एंड फिफ्टी है। हमने प्रॉब्लम क्या बनाना, बनाया है कि अमन हैज, हमने फिर एक नाम लिया है। Okay, Aman has three hundred and twenty five beads and Sulabha has one hundred and fifty beads. How many more beads should Sulabha take so that they will both have an equal number of beads. Okay, क्या कहा है कि अब सुलभा के पास कितने ज्यादा बीट्स है। ओके, थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव कितने है अमन के पास और सुलभा के पास कितने हैं, वन हंड्रेड एंड फिफ्टी है। तो अब के सुलभा के पास कितने, ओके, अब हमें सब्ट्रैक्ट करने हैं। फाइव, फाइव में से फाइव गए, five, five minus zero five, two में से फाइव नहीं जाते इसलिए एक यहाँ का लिया, यहाँ पे हो गए ट्वेल्व और यहाँ पे हो गए टू, तो ट्वेल्व माइनस फाइव हो गए सेवन और टू माइनस वन हो गए, टू माइनस वन हो गए वन।
ओके, तो आंसर क्या आया? 175। ओके, तो क्या आएगा? Shulba should take one thousand one hundred seventy five beads. क्या आएगा? Shulba takes 175 beads. Okay, वैसे ये हमको दिया था एग्जाम्पल सॉल्व करके, वैसे ही हमें ये प्रॉब्लम्स बनाने हैं और एग्जाम्पल क्या करना है? सॉल्व करना है। Okay, now first one is 257 beads and 300 beads. ये सिर्फ हमें इंफॉर्मेशन दी है। ओके, हमने क्या, हमें क्या दिए? सिर्फ इंफॉर्मेशन। हमने प्रॉब्लम क्या बनाया है कि हमें प्रॉब्लम बनाया, बनाना है और वो सॉल्व करना है। अब हमने क्या प्रॉब्लम बनाया है? Karan has 257 beads and Kartik has 300 beads. How many more beads does Kartik have than Karan? तो कार्तिक के पास करण से कितने ज्यादा बीट्स है, तो हमें क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। ओके, 300 में से 257 निकालना है, तभी हम, हमको क्या मिलेगा कि कार्तिक के पास कितने ज्यादा बीट्स मिलेंगे। ओके, अब देखो जीरो में से सेवन नहीं जाते, जीरो में से फाइव नहीं जाते, तो हमने हंड्रेड प्लेस से लिया है। ओके, तो इसको दिया है तो यहाँ पे हो जाएगा टेन और इससे लिया है तो यहाँ पे हो जाएगा नाइन। ओके, फिर इसको देना है तो यहाँ पे हो जाएगा नाइन, क्योंकि हमने इसको दिए, दिया, दिया है तो यहाँ पे हो जाएँगे टेन। इसको दिया है तो यहाँ पे एक नंबर बढ़ जाएगा और यहाँ पे एक नंबर कम हो जाएगा। ओके, अब ten minus seven three, ten में से सेवन गए थ्री रह गए, और नाइन में से फाइव गए तो कितने रह गए? फोर, और टू माइनस टू जीरो। फिर लास्ट में आंसर क्या आएगा? Kartik has forty three more beads than Karan. क्या आएगा answer? Kartik has forty three more beads than Karan. Okay, ये हो गया पहला। अब दूसरी इंफॉर्मेशन क्या है हमें? 324 Hapus mangoes and 268 Pairis. Okay, information क्या है हमें? 324 हापुस मैंगोज और 268 पायरीज। अपने प्रॉब्लम क्या बना, बनाना है? बनाया है कि a fruit seller has 324 Hapus mangoes and 268 Pairis mango. How many less Pairi mango than Hapus mango have he have less he have. Okay, तो हाप-, हापुस मैंगो से पायरी मैंगोज कितने कम है वो हमें क्या करना है? निकालना है।
Three hundred and twenty four क्या है? हापुस मैंगोज है और two hundred and sixty eight Pieris mango है। करो सब्ट्रैक्ट फोर यहाँ पे रह जाएँगे फोर्टीन क्योंकि हमने यहाँ से एक बोरो किया, यहाँ पे हो गए फोर्टीन फिर वन में से सिक्स नहीं जाते तो फिर से यहाँ पे इसको कट कर दिया, फिर यहाँ पे एक दे दिया तो यहाँ पे हो गए इलेवन और बाद में आएँगे यहाँ पे इसको एक दिया तो यहाँ पे एक नंबर कम हो जाएगा। और फोर्टीन माइनस एट, फोर्टीन में से एट गए तो कितने रह जाएँगे सिक्स, और इलेवन में से फाइव सिक्स गए तो रह जाएँगे फाइव, और टू माइनस टू जीरो। तो लास्ट में आंसर क्या आएगा? A fruit seller has 56 less Pieris mangoes than Hapus mangoes. क्या आएगा? A fruit seller has 56 less Pieris mangoes than Hapus mangoes. Okay, now next, now next information क्या है? 188 मैंगोज ट्रीज और 275 गुआस ट्रीज। ओके ओके, हमें इंफॉर्मेशन क्या है? 188 मैंगोज ट्रीज है और 275 गुआस ट्री है। हमने प्रॉब्लम क्या बनाया है कि in an orchard there were 188 mangoes trees and 275 guavas tree. How many more guavas trees than mangoes trees are in the orchards? तो क्या है कि ऑर्चर्ड्स में मैंगो गुआ ट्रीज कितने ज्यादा है मैंगो ट्रीज से। ओके, ये है प्रॉब्लम। अब देखो फाइव में से एट नहीं जा रहे तो हमने यहाँ से एक बोरो किया, यहाँ पे हो गए फाइव और इसको एक दिया तो यहाँ पे हो गए फिफ्टीन। ओके, और यहाँ पे रह गए सिक्स। ओके, यहाँ पे एक कम हो गया सिक्स, फिर से सिक्स में से एट नहीं जाते तो हमने टू से बोरो किया, टू से बोरो किया तो यहाँ पे रह जाएगा वन तो हो जाएँगे सिक्सटीन, और यहाँ से दिया तो यहाँ पे क्या रह जाएगा वन। ओके, समझ में आया? फिर फिफ्टीन माइनस एट कितना हो गया? फिफ्टीन में से एट गए तो सेवन रह गए, फिफ्टीन में से सिक्सटीन में से एट गए तो एट रह गए और वन माइनस वन जीरो, तो कितना आया आंसर? Eighty seven. इन फिर लास्ट में क्या लिखना है? In an orchard there are eighty seven mangoes, eighty seven more guavas trees than mangoes trees. कितने हैं? एटी सेवन क्या है? गुआस ट्रीज है देन मैंगोज ट्रीज। ओके, ये हो गए तीन questions, one two three question solve करके दिए हैं। फिर हमें आपको ये तीन क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ओके स्टूडेंट्स, ये हो गया हमारा word problem. Okay, I hope you will understand students. So thank you.